Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sapna's easy gardening tips. Friends, आज मैं आपको rose plant की full care के बारे में बताऊंगी कि कैसे आप अपने गुलाब के पौधे की केयर करें, कौन से fertilizer दें जिससे आपका जो ये rose plant है वो पूरे साल खूबसूरत फूलों से सजा रहे और इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो, ढेर सारी कलियां आएँ। जो जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप अपने rose plant को खासकर विंटर्स में ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इससे फुल सनलाइट मिलती रहे। सुबह से लेकर के शाम तक की बहुत अच्छी सनलाइट आपको विंटर्स में आपके rose plant को देनी है। अगर ऐसा आप करेंगे तो इसमें बहुत सारी बर्ड्स आएंगी, कलियां आएंगी और फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होगी और इसकी जो लीव्स होंगी वो भी बहुत ज़्यादा फ्रेश होंगी, ग्रीन ग्रीन होंगी। इसलिए सनलाइट जो है वो rose plant के लिए खासकर विंटर्स में तो बहुत ज़रूरी है, पूरे दिन की सनलाइट। सेकेंड जो इम्पोर्टेंट थिंग है वो है वाटरिंग। आपको अपने rose plant में वाटरिंग तभी करनी है जब इसकी सॉइल अच्छे से सूख जाए। अभी मेरी इस प्लांट की सॉइल देखिए गीली है, मैं अभी इसमें दो से तीन दिन तक और इसमें वाटरिंग नहीं करूंगी जब तक कि ये अच्छे से सूख ना जाए। ओवर वाटरिंग से ही rose plant की जो लीव्स है वो येलो और ब्राउन हो जाती हैं और गिरने लगती हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो है कि इसकी वाटरिंग का बहुत ज़्यादा आपको ध्यान रखना है। वाटरिंग तभी करें जब इसकी सॉइल अच्छे से सूख जाए। ओवर वाटरिंग कभी भी आपको अपने rose plant पर नहीं करनी है। इसके बाद जो नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो है इसकी हमेशा आप कटिंग करते रहिए। प्रूनिंग करना rose plant के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको एक कैंची लेनी है, जितने भी स्पेंट फ्लावर्स होते हैं जो निकल चुके होते हैं उनको यहाँ से इस तरह से थोड़ा नीचे से कट कर दीजिए। ऐसा करने से दो फायदे होंगे, एक तो प्लांट की एनर्जी बचती है, दूसरा उसी जगह से नई ब्रांचेस जो है वो निकलती हैं जिससे आपके जो rose plant में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती रहेगी। तो हमेशा अपने जितने भी rose plant में आपके जो फ्लावर्स सूख जाते हैं उनकी कटिंग ज़रूर करिए। ऐसा करने से इसमें नई ब्रांचेस निकलेंगी, नई ब्रांचेस में ही फ्लावरिंग होती है। जैसे मेरा ये जो फ्लावर है ये भी ऑलमोस्ट सूख ही गया है, तो इसे भी मैं यहाँ से कट कर दूंगी। अब यहाँ से नई ब्रांचेस जो हैं वो मेरे प्लांट में आएगी। तो ये प्रूनिंग करना rose plant के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। टाइम टू टाइम आपको अपने rose plant में सूखे हुए फूलों को कट कर देना है जिससे इसमें बहुत सारी नई ब्रांचेस निकले। आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने कट किया था तो ये दो देखिए ब्रांचेस इसके अगल बगल से निकल आई हैं। अब इन दोनों ही ब्रांचेस में नई लीव्स और नई कलियां आएंगी जिससे मेरा जो ये प्लांट है इसमें बहुत ढेर सारी नई फ्लावरिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। इसलिए प्रूनिंग करना rose plant के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इस, ये आपका जो rose plant है वो बहुत ज़्यादा घना हो जाता है ऐसा करने से। अब बात करेंगे इसमें fertilizer की। fertilizer की बात करें तो rose plant के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट fertilizer है वो है चाय की पत्ती का fertilizer. चाय की पत्ती हम सभी अपने घरों में यूज़ करते हैं, तो जो यूज़ करी हुई चाय की पत्ती है उसे आपको लेना है। जैसे कि मैंने ये सुखा करके रखी थी चाय की पत्ती और मैंने इसे चार से पाँच दिन अच्छे से सुखा लिया है धूप में। अब ये रेडी है मेरे प्लांट में देने के लिए। तो वीक में एक बार आपको अपने प्लांट में ये दे देनी है, इस तरह से दे दीजिए अपने प्लांट में। और हफ्ते में एक बार आप ज़रूर अपने हर rose plant में चाय की पत्ती का fertilizer दीजिए। इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन होता है जो आपके rose plant को बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने में हेल्प करता है। तो आपको चाय की पत्ती फ्री की होती है, घर में सभी के रहती है, तो इसे बस वॉश ज़रूर करना है और अच्छे से सुखाना है। उसके बाद अपने प्लांट में हर हफ्ते देना है। हर एक rose plant में आपको कम से कम दो चम्मच देना है। इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है फिटकरी, यानी कि जिसे हम इंग्लिश में एलम भी कहते हैं। फिटकरी आपको एक चम्मच लेनी है, पिसी हुई फिटकरी, उसे आधा लीटर वाटर में आप भिगो दीजिए। भिगो करके फिर वो पानी आप अपने सभी rose plant में दीजिए। ऐसा आपको 20 से 25 दिन में एक बार ज़रूर करना है। अगर आप ऐसा करते रहेंगे तो इसकी सॉइल एसिडिक बनी रहेगी। एसिडिक सॉइल होने की वजह से इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है और आपका rose plant में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती रहेगी। इसके बाद आता है मस्टर्ड केक, यानी सरसों की खली का पाउडर, जो किसी भी नर्सरी में आपको इजीली अवेलेबल होगा। एक चम्मच सरसों की खली का पाउडर आप अपने सभी rose plant में दे दीजिए पंद्रह दिन में एक बार, क्योंकि rose plant जो होता है वो हाई फीडर होता है, इसे बहुत ज़्यादा fertilizer की ज़रूरत होती है। अगर सरसों की खली का fertilizer नहीं है तो गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट भी आप दे सकते हैं। आप कंपोस्ट टी बना करके दे सकते हैं। आप गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट को एक से दो मिट्टी अपने प्लांट के हिसाब से ले लीजिए और उसे एक लीटर वाटर में भिगो करके तीन दिन तक रख दीजिए। इसके बाद इसमें उतना ही और पानी मिला दीजिए और अपने सभी rose plant में थोड़ा-थोड़ा इसे दे दीजिए। इससे आपके प्लांट में इस लिक्विड जो आप कंपोस्ट टी लिक्विड खाद जो आप देते हैं अपने प्लांट को, वो बहुत जल्दी असर करती है आपके प्लांट में। तो इसे आप ज़रूर दीजिए। इसके अलावा अगर देना चाहते हैं तो बनाना पील fertilizer भी दे सकते हैं, लेकिन बनाना पील fertilizer को तब मत दीजिएगा जब जैसे धूप नहीं निकल रही है, विंटर्स बहुत ज़्यादा पड़ रहे हैं, तब आप मत दीजिए, क्योंकि उससे फंगस लगने का बहुत ज़्यादा डर रहता है सॉइल में। तो जब धूप अच्छी निकल रही हो तब आप बनाना पील fertilizer इसमें पंद्रह दिन में या बीस दिन में एक बार दे सकते हैं। ये सभी fertilizer देने में आपको एक साथ नहीं देने हैं, पंद्रह से बीस दिन का गैप रखना है।
इसके बाद जो काम करना है, आपको एक स्प्रे बॉटल से हमेशा अपने सभी rose plant में इस तरह से स्प्रे करना है। अगर आप इस तरह से स्प्रे करते रहेंगे तो आपके किसी भी rose plant में कभी भी किसी भी तरह के पेस्ट का अटैक नहीं होगा और इसकी लीव्स कभी भी ब्राउन नहीं होंगी, हमेशा हेल्दी और अच्छी रहेंगी। तो जितने भी आपके पास rose plant है उन सभी में हर दूसरे से तीसरे दिन आपको इस तरह से स्प्रे बॉटल से स्प्रे करना है ताकि इसकी सभी लीव्स जो हैं वो साफ रहे। वैसे भी जो rose plant होता है उसे बहुत ज़्यादा सफाई पसंद होती है। फिर आपको करनी है गुड़ाई। एक पतली खुरपी आप ले लीजिए, उससे आप अपने सभी प्लांट की गुड़ाई कर दीजिए। इस समय देखिए इसकी मिट्टी थोड़ी गीली है, लेकिन आपको दिखाने के लिए मैं आपको गुड़ाई करके दिखा रही हूँ। जब इसकी सॉइल जो है अच्छे से ड्राई हो तब आप इसमें गुड़ाई ज़रूर करिए। गुड़ाई हर तीन से चार दिन में एक बार आपको करनी है। सभी rose plant की आप गुड़ाई कर दीजिए, इससे जो रूट्स होती हैं उन वो अच्छे से ग्रो कर पाती हैं। देखिए इससे भी अच्छे से कर दिया। अभी देखिए इसकी सॉइल जो है, सुबह मैंने मॉर्निंग में इससे वाटरिंग करी है तो गीली है। अभी मैं दो से तीन दिन तक और इसमें वाटरिंग नहीं करूँगी जब तक कि सॉइल अच्छे से सूख नहीं जाएगी। तो ये कुछ टिप्स हैं जिन्हें अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका जो rose plant है उसमें भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी। तो आप भी इन सभी टिप्स को फॉलो करिए और अगर ये वीडियो मेरा पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, bell icon को ज़रूर प्रेस करिएगा। और तो फ्रेंड्स अब मैं चलती हूँ, मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।